आपका स्वागत है excellence by A P S YouTube channel पर और मैं डिस्कस करने वाला हूँ आज पर्यावरण पार्ट थ्री के बारे में। इससे पहले पार्ट वन और पार्ट टू डिस्कस कर चुका हूँ, सॉरी पार्ट फोर के बारे में। इससे पहले पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री डिस्कस कर चुका हूँ। यदि आप वो, ने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनकी लिंक दे रखी है, वहाँ से जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं आपके एक्सीलेंस और मॉडल स्कूल एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि वीडियो कैसा लगा, ठीक है। और कुछ जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे वो मैं आपको बताता जाऊंगा, और जो भी क्वेश्चन आने की आ चुके हैं आपके लास्ट ईयर के पेपरों में वो भी बताऊंगा। कुछ सिंपल से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, उनके आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताने होंगे, ठीक है। इसके कुछ समय बाद मैं प्रैक्टिस सेट पेपर भी कराऊंगा, तो आप चैनल के साथ अवश्य जुड़े रहिए, ठीक है। और बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर। उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, भारत में हाथियों के संरक्षण हेतु हाथी परियोजना का शुभारंभ कब किया गया? भारत में हाथियों के संरक्षण हेतु हाथी परियोजना का शुभारंभ कब किया गया? ये 1992 में किया गया। कब किया गया? 1992 में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार आ चुका है ये क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी टू, निम्न में कौन वायु प्रदूषक का स्रोत नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषक का स्रोत नहीं है? जो हाइड्रोजन है ये वायु प्रदूषक का स्रोत नहीं है। और ये भी क्वेश्चन आ चुका है आपके पेपर में और 2022 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का बहुमूल्य स्रोत है परंतु प्रदूषक नहीं है? बहुमूल्य स्रोत क्या है और प्रदूषक नहीं है? वो है सौर ऊर्जा। ये बहुमूल्य स्रोत है ऊर्जा का पर प्रदूषक नहीं है, इसमें कोई भी प्रदूषण नहीं होता है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपका 2022 के लिए, तो क्वेश्चंस को नोट कर लें और याद कर लें, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी फोर, अविघटनीय प्रदूषण का उदाहरण है। तो अविघटनीय प्रदूषण का उदाहरण क्या है, आइए देखते हैं। तो इसका जो आंसर बनने वाला है वो D D T, B option इसका करेक्ट आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। कौन सा? बी ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी फाइव, लाइकेन निम्न में से किस प्रदूषण का सूचक है? तो लाइकेन्स निम्न में से किस प्रदूषण का सूचक है, ये भी पूछा जाता है आपसे, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो क्वेश्चंस को अवश्य लिखते जाएं सभी स्टूडेंट, और जो भी स्टूडेंट रेगुलर क्लास ले रहे हैं वो अपना नाम जरूर कमेंट सेक्शन में भेजे, ठीक है। तो इसका जो लाइकेंस का निम्न प्रदूषण सूचक है वो है S O two, sulphur dioxide. इसका पूरा नाम होता है सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। सल्फर इसका जो पूरा नाम होता है, ये ऑप्शन सही है, ऐसे सल्फर ये नहीं आएगा, सल्फर डाइऑक्साइड, डाइऑक्साइड बोलते हैं इसे, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी सिक्स, ओजोन परत के अपक्षय के लिए उत्तरदायी है। ओजोन परत के अपक्षय के लिए उत्तरदायी कौन है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। मतलब किसके कारण ओजोन परत का है ना डिस्ट्रॉय हो रहा है, वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा हो रहा है। इसका पूरा नाम, शॉर्ट नाम होता है C F C. C F C का पूरा नाम होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी सेवन, प्रदूषण को नियंत्रण करने का उपाय क्या है? निम्नलिखित में से प्रदूषण को हम किस तरह से नियंत्रण कर सकते हैं? तो इसका जो आंसर डी है वो सही आंसर है। सीवेज उपचार के द्वारा हम प्रदूषण को नियंत्रित कर सकते हैं, विद्युत चलित वाहनों के द्वारा भी, और ध्वनि अवरोधक यंत्रों के द्वारा हम प्रदूषण को नियंत्रित कर सकते हैं। ये भी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी एट, महानगरों में सांस संबंधी रोगों की अधिकता का कारण क्या है? मतलब कि महानगरों में सांस की जो प्रॉब्लम्स आती हैं आपको, तो वो प्रॉब्लम्स किस कारण आती हैं वो आपको बताना है। तो ये होता है वायु में प्रदूषण। यदि वायु वायु जो है ना, हवा आपकी प्रदूषित होगी तो सांस लेने में आपको क्या होगी, तकलीफ होगी, ठीक है। तो इसका जी ऑप्शन सही है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट सिक्सटी नाइन, जल को प्रदूषित करने वाला धातु युग्म कौन सा है? निम्न में से जल को प्रदूषित करने वाला धातु युग्म कौन सा है? यह है पारा और सीसा। क्या है? पारा और सीसा। ये भी क्वेश्चन आपके पेपर में आ चुका है और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको लिख लेना और याद भी कर लेना हाल के हाल। सारे क्वेश्चंस लिखते जाइए जिससे लास्ट टाइम आप अच्छे से रिवीजन कर पाएँ, ठीक है। नेक्स्ट सेवेंटी, निम्न में से कौन, निम्न में से भूमि प्रदूषण का कारण नहीं है? तो दिए गए में से भूमि प्रदूषण का कारण क्या नहीं है? तो इसका जो ऑप्शन डी है वृक्षारोपण, ये भूमि प्रदूषण नहीं करता है, ठीक है। ये सही आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट सेवेंटी वन, वायुमंडल में तापमान वृद्धि करने वाली गैस कौन सी है? तो जो मतलब तापमान को बढ़ा देती है, तो ये आपकी है, है ना, ए ऑप्शन सल्फर डाइऑक्साइड इसका राइट आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। वायुमंडल में जो आपका तापमान वृद्धि करने वाली गैस है वो है सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। नेक्स्ट सेवेंटी टू, प्रदूषित सेवन के, प्रदूषित जल के सेवन से होने वाला रोग कौन सा है? तो जब हम प्रदूषण का, प्रदूषित जल मतलब गंदा जल यूज़ करेंगे तो हमें क्या हो सकता है? तो इसका जो ऑप्शन डी है पीलिया हो सकता है, पैचेस या फिर टाइफाइड। ये सारी बीमारियां हमें जल प्रदूषण के कारण ही होती हैं। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। नेक्स्ट सेवेंटी थ्री, जलवायु परिवर्तन का सर्वप्रमुख कारण क्या है? तो जलवायु परिवर्तन का सर्वप्रमुख कारण जो है वनों का विनाश। क्या है? वनों का विनाश। ये भी क्वेश्चन है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट सेवेंटी फोर, जलवायु परिवर्तन का घोतक है। जलवायु परिवर्तन का घोतक क्या है? तो इसका जो आंसर है वो है डी ऑप्शन, उपयुक्त सभी। समुद्र तल में वृद्धि, ग्लेशियरों का पिघलना और तापमान में वृद्धि, ये इसका सही आंसर है, ठीक है, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट सेवेंटी फाइव, इसके आंसर आपको बताने हैं, ठीक है। शुद्ध जल की प्रकृति होती है, शुद्ध जल की प्रकृति कैसी होती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो शुद्ध जल की प्रकृति कैसी होती है? अम्लीय होती है, उदासीन होती है, लवणीय होती है, इनमें से कोई नहीं होती है। तो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। Next seventy six, sulphur dioxide तथा कार्बन मोनोऑक्साइड कारक हैं, ये दोनों कारक किसके हैं ये बताना है आपको, ठीक है। तो इस ये जो कारक है वो जल प्रदूषण के हैं, किसके कारक है? जल प्रदूषण के, ठीक है। नेक्स्ट सेवेंटी सेवन, शोर प्रदूषण का दुष्प्रभाव क्या है? शोर प्रदूषण यानी कि ध्वनि प्रदूषण का दुष्प्रभाव क्या होता है, उससे क्या इफेक्ट है? ये आपके श्रवण स्तर पर प्रभाव पड़ता है, मनोवैज्ञानिक प्रभाव एवं शारीरिक प्रभाव, उपयुक्त सभी। इसका जो डी ऑप्शन है वो राइट आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है, ठीक है। नेक्स्ट सेवेंटी एट, शोर प्रदूषण के कृत्रिम अथवा मानव निर्मित स्रोत क्या है? तो शोर प्रदूषण के कृत्रिम एवं मानव निर्मित स्रोत क्या हैं, इसका आपको आंसर बताना है। इसका जो डी ऑप्शन है वो सही आंसर है। उद्योग धंधे व मशीनें, परिवहन के साधन, फिर सामाजिक क्रियाकलाप, इसका जो ऑप्शन डी है वो सही आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ठीक है। नेक्स्ट सेवेंटी नाइन, भूमि प्रदूषण का स्रोत क्या है? ये आंसर आपको बताना है कि भूमि प्रदूषण जो है ना, ज़मीन प्रदूषण क्या है, इससे का मतलब क्या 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 कारण है इसके जो ये ज़मीन प्रदूषण होता है या भूमि प्रदूषण होता है, तो ये आपको बताना है। औद्योगिक अपशिष्ट है क्या, या घरेलू अपशिष्ट, या कृषि अपशिष्ट, या उपयुक्त सभी, कौन सा आंसर होगा वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट एट्टी, कितने डेसिमल से अधिक ध्वनि का श्रावण शक्ति पर विपरीत प्रभाव होने लगता है? कितने डेसिमल से अधिक ध्वनि का श्रावण शक्ति पर विपरीत प्रभाव होने लगता है? तो इसका जो आंसर है वो है आपका, हाँ, है ना, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, मैं नहीं बता रहा, आप ही बताएंगे। ए ऑप्शन अस्सी, बी ऑप्शन पचास, सी ऑप्शन एक सौ दस, डी ऑप्शन एक सौ पचास। इसमें से कौन सा आंसर सही होगा वो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपरों में आ चुका है, ठीक है।
तो क्वेश्चंस को याद कर लीजिए और जो भी क्वेश्चंस आपसे पूछे गए उनके आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर देंगे, ठीक है। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे सबसे पहले वीडियो आपके पास पहुंच सके, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पार्ट फाइव Environment एंड पर्यावरण, ठीक है। इसके बाद इसी के साथ साथ आपका मैथ भी चलता रहेगा, तो वहाँ से भी मैथ को भी क्लियर करते जाइए, क्योंकि हर एक पार्ट का आपके छः सब्जेक्ट आते हैं, छः का है ना महत्व है, अलग-अलग नंबर वाइज डिवाइड किए गए हैं, तो सभी सब्जेक्ट को तैयार करना ज़रूरी है। इससे पहले मैं एम पी जी के करा चुका हूँ, एम पी जी के से भी पहले सॉल्व पेपर और कई सारे क्वेश्चंस लगवा चुका हूँ। यदि नहीं देखे हैं वीडियो आपने तो प्लेलिस्ट में दिए रखे हैं, वहाँ से जाकर देख सकते हैं, ठीक है। अभी के लिए जय हिंद स्टूडेंट्स एंड जय Hind friends, thank you for watching.